हेलो बच्चों, कैसे हो सब? मैं हूं निकिता और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का Doubtnut में। तो जल्दी जल्दी से क्लास में आ जाओ, एक बज चुके हैं और आपकी इंग्लिश vocabulary की जो क्लास है वो इसी के साथ स्टार्ट हो चुकी है। चलो, तो आज हमारा है Day 18th और जैसे कि आप सब जानते ही हो कि हम क्या कर रहे हैं, हम लोग सीख रहे हैं vocabulary के, यानी कि vocabulary इंक्रीज कर रहे हैं हम रोजाना के अंग्रेजी के 5 जो शब्द हैं वो हम सीख रहे हैं, ठीक है। चलो, हाँ जी guys, how are you doing my ma'am? I am fine बेटा, how are you? Hi, good afternoon. Good afternoon Prachi, Sushmita, Anjali, Jasmine. जल्दी जल्दी से क्लास के अंदर आ जाओ and I want full attendance, पूरे फोकस के साथ, पूरे अटेंशन के साथ, ठीक है। अरे बाप रे, ये भी पूछ रहे हैं कि मैम आप कैसे हो और प्लीज़ भी, प्लीज़ मैम आप कैसे हो? मैं बहुत ही बढ़िया, आप लोग कैसे हो? एकदम बढ़िया, अच्छे से, मज़े में, डूइंग ग्रेट। चलो, दैट्स व्हाट आई वांट. यही तो मुझे चाहिए कि तुम लोग बहुत ही बढ़िया तरीके से क्या कर रहे हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोग पढ़ाई कर रहे हो, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, अच्छे हैं, सेफ हैं, सुरक्षित हैं, हेल्दी हैं। यही चीज़ जो है वो क्या है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके चलिए, तो कल की क्लास में कोई मुझे जल्दी से बताना चाहेगा हमने कौन से कौन से वर्ड्स पढ़े थे? क्विक रिवीजन। हाँ जी, एनीबडी कोई बताना चाहेगा? ओके, शिवानी बोल रही है मैम मैं आपका वेट कर रही थी। मैं भी तुम लोगों का वेट कर रही थी यार कि हम लोग जल्दी जल्दी से क्लास में मिलें और कुछ नए इंटरेस्टिंग 5 वर्ड्स जो हैं हम आज के सीखें। एंड then तो कल तो संडे है ही, तो कल बहुत ही क्या है, बहुत ही आपका कह सकते हो एक आराम का दिन है, आराम से मज़े करते हुए वो संडे का जो है दिन जाता है। मज़े करना, लेकिन I would say कि साथ ही साथ पढ़ाई को मत भूलना, ठीक है। प्रायोरिटी जो होनी चाहिए आपकी, मतलब सबसे पहले जो आपका, अ, होना चाहिए ना, जिस चीज़ को आप सबसे पहले लेकर चलो वो होनी चाहिए कि पढ़ाई करेंगे और उसके बाद तो पूरा दिन है आप खूब मज़े करना, अच्छे से इंजॉय करना, फाइन। चलो, तो I was saying या I was asking actually, मैं पूछ रही थी आपसे कि कल हम लोगों ने कौन से वो 5 वर्ड सीखे थे। लिया, thank you बेटा, appetite, bustling, lethargic, innovative and disparate. तो आप लोगों ने घर पर कोशिश करी, अपनी पर्सनल डिक्शनरी में इन सभी शब्दों को ऐड किया या नहीं? ओके, अनु बोल रही कि आपको पता है मैम अब मेरी रोज तारीफ होती है ऑनलाइन क्लास में। दैट्स वेरी गुड बेटा, यही चीज़ तो चाहिए मुझे। पता है एक ना इंग्लिश अगर बहुत ही अच्छी हो, इंग्लिश स्ट्रांग हो, इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर पकड़ अच्छी हो, एक कॉन्फिडेंस अंदर से आता है, बहुत ही अच्छे तरीके से आता है।
ओके मिस्टर गोयल चेरू बोल रहे हैं कि ma'am today is my first class, welcome. हम लोग इंग्लिश अपनी इम्प्रूव कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं हम लोग इंग्लिश इम्प्रूव करने के लिए हम लोग जो डेली हैं इंग्लिश के नए पाँच शब्द शब्द सीखते हैं, ठीक है। चलो, तो I hope आपको जितने भी मेरे नए स्टूडेंट्स हैं आज क्लास में, I hope बेटा आप लोगों को ये क्लास बड़ी ही हेल्पफुल लगे, मजा आए। और इसी के साथ जल्दी से मुझे बता दो कि क्लास में कितने बच्चे आ चुके हैं, फिर हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। ओके, तो व्हाट इज द स्ट्रेंथ, कितनी कितने बच्चे आ चुके हैं? Okay, thanks Yash. One zero seven four, only thousand and seventy four, thousand and seventy six हो गए अब। जल्दी जल्दी से ज्वाइन इन कर लो आप लोग एक बजे, यानी कि एक बजे। Fine, 1 P M means 1 P M. 1 P M का 1 मिनट या 1 सेकेंड एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए, बल्कि स्टूडेंट्स को पंचुअल होना चाहिए। तुम लोग क्लास में दो मिनट तीन मिनट मेरे से पहले आकर बैठो, टेंशन क्या है, ठीक है। क्लास में पहले आकर बैठो भाई, हम लोग की क्लास जब स्टार्ट होगी वो हो ही जाएगी टाइम पर। ओके, तो ठीक है, जो लोग लेट आ रहे हैं वो लेट आ रहे हैं, वो उनका हेडेक है। हम लोग टाइम पर आए हैं तो हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। शुरू करें, तैयार हो आप सब? हाँ जी Deepa, are you ready? Okay, तो लेट्स स्टार्ट। तो इसी के साथ सबसे पहले एक बहुत ही ज्यादा खास इंफॉर्मेशन आपके लिए, वो इंफॉर्मेशन ये है कि Doubtnut पर चल रहा है एक स्कॉलरशिप टेस्ट जो है वो होने वाला है। और आप सभी को, मेरा तो ये कहना है कि सभी को इस स्कॉलरशिप टेस्ट में क्या करवा लेना चाहिए, रजिस्टर करवा लो अभी के अभी, क्योंकि बेटा इस टेस्ट में अगर तुम जीत जाते हो, अगर इस टेस्ट में अव्वल आ जाते हो तो पचास लाख तक की स्कॉलरशिप मिल सकती है। समझ रहे हो? जितने भी बच्चे क्या हैं, जितने भी बच्चे, जितने भी बच्चे क्या हैं, जितने भी बच्चे नए आए हैं वो क्या करेंगे, जिन्होंने रजिस्टर कर लिया है बेटा बहुत ही बढ़िया, अब कर दो तुम लोग तैयारी शुरू। और जिन्होंने रजिस्टर नहीं किया है, मैं अपनी तरफ से ना पर्सनली तुम लोगों को एडवाइस कर रही हूँ बेटा कि इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। सोचो, एक तुम्हें कोई एक फीस नहीं देनी है, एक रुपया तुम्हारी तरफ से खर्च नहीं होगा, तुम्हें बस जो तुम करते आ रहे हो ना पढ़ाई, जो तुम्हारा काम है, पढ़ो लिखो, बस वही तुम्हारा काम है, उसके लिए स्कॉलरशिप हम देंगे। यानी कि तुम लोग को ये जो पचास लाख तक का है ना, अपन लोग उठाएँगे तुम्हारा खर्चा जितना भी रहेगा पढ़ाई वढ़ाई का, ये सब जो है उतने की स्कॉलरशिप तुमको मिलेगी। तो क्या करना है बेटा, रजिस्टर करवा लेना है, कुछ नहीं है, ऐप पर जाना सत्ताईस जून तक, सत्ताईस जून से पहले पहले क्या करवा लो, रजिस्टर करवा लो। आज छब्बीस तारीख हो चुकी है, कल है संडे, आज ही तुम ये सोचो कल पर डालनी नहीं है बात, आज ही क्या, आज ऐप खोलोगे वहां पर स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए ना रजिस्टर हो रहा है, ठीक है। वो फॉर्म में, वो फॉर्म है, वो फॉर्म फिल कर दो। How to register ma'am Gaurav पूछ रहे, बेटा Doubtnut के ऐप पर आपको इजीली मिल जाएगा। तो इजीली क्या करना है, बस ऐप ओपन करना है, वहां पर आपको दिख रहा होगा स्कॉलरशिप टेस्ट का रजिस्ट्रेशन हो रहा है, उसी पे क्लिक कर दो, तुरंत सारा का सारा डिटेल्स भर दो, तुम्हारा एक रुपया नहीं जाएगा। और बेटा पढ़ाई करो बहुत मन लगा के, ठीक है। अगर तुम क्या कर जाते हो, अगर मचा दिया ना तो बताओ पचास लाख तक की स्कॉलरशिप तुम लोगों को Doubtnut अपनी तरफ से दे रहा है।
समझे? छोटी मोटी रकम नहीं होती है, बहुत ज्यादा होती है। तो I would say भाई मैं पर्सनली तुम लोगों के लिए यही चाहूंगी कि कोई बच्चा इसको ना छोड़े, ठीक है। सारे के सारे जो बच्चे हैं इसमें जरूर अप्लाई करें। Six seven eight nine tenth class तक, तक के सभी बच्चों के लिए है ये, ठीक है। कूल है, कर दिया है बेटा। सारे सब्जेक्ट्स, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सारे सब्जेक्ट्स एमसीक्यू टाइप का शायद आपका जो है वो पेपर रह सकता है, तो सारे सब्जेक्ट्स होंगे इसके अंदर। सिलेबस वगैरह की सबकी आपको जानकारी दे दी जाएगी। पढ़ा रहे हैं Doubtnut पे, क्लासेस लो, रेगुलरली लो, रोजाना लो, पूरी क्लास लो, यही बहुत जरूरी है। वहीं पे तुम्हारी आधी तैयारी, आधी क्या पचहत्तर परसेंट तैयारी वहीं हो गई, पच्चीस परसेंट घर पे जाके पढ़ो, हो गई इसके लिए तैयारी। एग्जाम देने बैठो और क्या करना है, अच्छे से पढ़ाई करके जब एग्जाम देने बैठोगे तो पास भी होगे, स्कॉलरशिप भी मिलेगी पचास लाख तक की, ठीक है। तो सब लोग कर लेना, कोई भी बच्चा ना रह जाए। मैं नहीं चाहती कि बाद में पछतावा हो आप में से ही, और कोशिश करना कि आप में से ही, मेरी क्लास में से कोई ना कोई एक बच्चा हो, दो बच्चे हो, जो भी हो, कि उनको ये स्कॉलरशिप जो है वो जीत जाए। फाइन बेटा, ठीक है, चलो तो कर लेना ये चीज। अब हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। तो इसी के साथ welcome to Doubtnut and good afternoon kids. मेरा नाम निकिता है और अब हम लोग क्या कर रहे हैं, अब हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं और इसी के साथ सबसे पहले क्विज खेलेंगे, then we learn five new words and then again we'll end our class with few quizzes, ठीक है। हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे कुछ नए क्विज के साथ, कुछ नए शब्द सीखेंगे और उसके बाद क्लास का अंत भी होगा क्विजेस के साथ। तैयार हो आप लोग? तो सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने क्विज ले आऊं। Are you guys ready? Aman, Divyansh, हाँ जी, प्राची रेडी बेटा? ओके चलो तो and here comes quiz number one. I hope you all are ready. Question number one आ रहा है, three two one and here it is. Question number one ये रहा, animals live in diverse and varied communities. जानवर जो है बड़े ही डाइवर्स और वेरिड कम्युनिटी में रहते हैं। इस दिए गए वाक्य में डाइवर्स का मतलब क्या है, है ना? डाइवर्स का मतलब नहीं, आपसे पूछा जा रहा है डाइवर्स का ऑपोजिट। चलो जल्दी से बताओ। अगर आपको याद हो तो मैंने क्लास के अंदर क्या किया था, अगर आप लोगों को याद हो तो मैंने क्लास में डाइवर्स और डाइवर्सिटी का मतलब समझाया था, ठीक है। Question number two, lack of knowledge. भाई जब किसी व्यक्ति को ढंग से किसी चीज के बारे में पता नहीं होता है, अज्ञानता जिसको हम बोलते हैं, ज्ञान की कमी, उसका मतलब क्या होता है? डस्क होता है, रूरल होता है, इग्नोरेंस होता है या एविडेंट होता है? चलो ऑप्शन डी नहीं दिख रहा, ये लो एविडेंट, अब दिख गया बेटा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है सायन, ओके। थर्टी सेकेंड्स का टाइम खत्म। अब आपका क्विज, जल्दी से क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाओ और ये बताओ कि आप लोगों ने इसका आंसर क्या किया। देखो यहाँ पर ना आपसे एंटोनिम पूछा है, लेकिन यहाँ पर आपको क्या है, अच्छा डाइवर्स का मतलब पहले मुझे बता दो कितने बच्चों ने क्या लिखा है।
डाइवर्स का मतलब होता है डिफरेंट। आप सबने डिफरेंट पे टिक किया होगा। डाइवर्स का मतलब होता है, डाइवर्स मतलब भिन्न भिन्न प्रकार के, अलग अलग तरीके के, अल, ठीक है, डिफरेंट। हम लोगों ने देखा था ना डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी क्या है, India is a diverse country, है ना। तो यानी कि यहाँ पे बहुत अलग अलग कल्चर, अलग अलग क्या कह सकते हैं, अलग अलग संस्कृति के, अलग अलग भाषा, अलग अलग बोली के लोग रहते हैं। तो डाइवर्स का मतलब क्या होता है बेटा? डाइवर, हाँ जी कविश, मैं यही बात करने वाली थी कि डाइवर्स का मतलब होता है डिफरेंट, लेकिन यहाँ पर एंटोनिम आपसे पूछा है। एंटोनिम यानी कि विपरीत शब्द, ऑपोजिट वर्ड, आपका विलोम शब्द। तो यहाँ पर हालांकि ऑप्शन ए जो है वो भी ठीक है, पर जिस बच्चे ने ऑप्शन सी पे टिक किया वो भी ठीक है, क्योंकि डाइवर्स का मतलब होता है डिफरेंट, पर आपसे यहाँ पर पूछा एंटोनिम के बारे में, तो आपका ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? अगर कोई चीज डिफरेंट है तो उसका ऑपोजिट क्या हुआ कि कोई चीज एकदम एक जैसी है, तो अलाइक जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। तो दोनों, जिस बच्चे ने सी किया वो भी ठीक है, जिस बच्चे ने ए किया वो भी ठीक है, फाइन। बट एंटोनिम की नजर से विलोम शब्द होता है तो ऑप्शन सी होगा। क्लियर बेटा? चलो क्वेश्चन नंबर टू में आप लोगों ने क्या लिखा? लैक ऑफ नॉलेज का मतलब क्या होता है बताओ? लैक का मतलब मैंने आपको बताया था ना, लैक का मतलब क्या बताया था? किसी चीज की कमी। अबंडेंस मतलब किसी चीज की अधिक मात्रा में मौजूदगी, उसका ऑपोजिट होता है, उसका एंटोनिम होता है किसी चीज की कमी। तो अगर ज्ञान की कमी है तो हम उसको क्या बोलेंगे? इग्नोरेंस, यानी कि अज्ञानता। समझ में आया? लिख लिया अपनी अपनी डिक्शनरी में सबने? वेरी गुड। चलो तो अब आप लोग रेडी हो vocabulary के कुछ नए शब्द सीखने के लिए? हाँ जी, are you guys ready? Start करें हम? तो आज ना मैं कुछ ऐसे शब्द लेकर आई हूँ जो थोड़े से हटके हैं, ठीक है, थोड़े से डिफरेंट हैं और बहुत ही पॉपुलर वर्ड्स हैं। मतलब आ, आप लोग अगर फेसबुक वगैरह यूज़ करते हो तो वहाँ पे बड़ी इस तरीके के शब्द जो हैं वो चलते हैं, ठीक है, कूल वर्ड्स जिसको बोलते हैं आज आजकल की जनरेशन, कुछ ऐसे शब्द हैं। तो I hope कि आप लोगों को ये चीज़ जो है आज के वर्ड्स बड़े अच्छे लगे, ठीक है। चलो तो सबसे पहला वर्ड है नर्ड। क्या बोलते हैं हम इसको? स्पेलिंग स्पेल आउट करते हैं N E R D, nerd. कैसे प्रोनाउंस करेंगे एक बार मेरे साथ दोहरा के देखिए। नर्ड क्या बोलते हैं बेटा? N E R D, nerd, ठीक है। आर की हल्की सी स्पेलिंग आएगी, नर्ड मत बोल देना, नर्ड, ठीक है। क्या बोला जाएगा? नर्ड। अब नर्ड का मतलब क्या होता है? आपको ये क्या लग रहा है, ये क्या कर रहा है बेटा? जिसका क्विज नहीं आ रहा है ओम, आपको अपना ऐप जो है वो क्या करना पड़ेगा, एक बार अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। I know this word, देखा लिया को इस वर्ड के बारे में पता भी है। ये एक ऐसा शब्द है कि आजकल की जनरेशन जो है ना, आजकल की जो पीढ़ी है वो बहुत ज्यादा इस शब्द को यूज करती है, ठीक है। नर्ड का मतलब है पढ़ाकू, बहुत ही पढ़ाकू बुद्धू सा। देखो जो बच्चा पढ़ाकू होता है ना उसको बाकी बच्चे बुद्धू बोलते हैं, ये तो आप जानते हो। क्लास में कोई अगर ऐसा बच्चा होगा जो टीचर का चमचा होगा, मैम आज आपने होमवर्क बोला था, होमवर्क चेक कर लो, मैम आपने प्रोजेक्ट बोला था, मैम आप टेस्ट लेने वाले थे, वो क्या होता है, वो ना टीचर को सब याद दिला दिया, पढ़ाकू किस्म का, पूरे दिन किताबों में घुसे रहने वाला, टीचर का फेवरेट, तो वो वैसे तो पढ़ाकू होता है, जैसे कि हमारा ये ये पढ़ाकू है, लेकिन बाकी बच्चों से क्या बोलते हैं, यार ये तो बेवकूफ है, जिसे तो कुछ नहीं पता। तो बाकी बच्चों के लिए क्या हो जाता है, वो वो हो जाता है नर्ड, ठीक है। A foolish person who lacks social skill और is boringly studious, यानी कि एक बुद्धू इंसान। फुलिश का मतलब एक बुद्धू, फुलिश का मतलब बेटा एक बुद्धू इंसान जो क्या है, जो ना सोशल स्किल्स नहीं है उसके पास। सोशल स्किल्स यानी कि सामाजिक, वो लोगों के साथ ना सोशल नहीं हो पाता है। सोशल होने का मतलब लोगों के साथ घुलना मिलना, समाज में लोगों के साथ घुल मिल नहीं पाता है, बस पूरे दिन किताब में बैठ के, और बहुत बोरिंग इंसान जो पूरे दिन बस किताब में बैठ के किताब में पढ़ता रहे पढ़ता रहे पढ़ता रहे, उसके ज्यादा दोस्त वोस्त भी नहीं है, पढ़ाकू नहीं होते हैं क्लास के। देखे होंगे ना क्लास के पढ़ाकू कैसे होते हैं, कुछ इस टाइप के होते हैं जो पूरे दिन बस बैठ के क्लास में पढ़ते रहना, ज्यादा उनके दोस्त होते भी नहीं है, एक या इक्का दुक्का दोस्त होते हैं, एक दो जिनके आसपास वो बैठ जाते हैं, पूरे दिन पढ़ाई करते रहना, हाँ मैम मुझे इसका आंसर पता है, मुझे इसका आंसर पता है, उसको बोला जाता है नर्ड। बोरिंग और स्टूडियस, स्टूडियस आप कह सकते हो कि वो बोरिंग इस सेंस में है, बोरिंग इस सेंस में बेटा कि पूरे दिन पढ़ते रहते हैं और ज्यादा लोगों के साथ घुलते मिलते नहीं है, ना उनको बाहर आना जाना, बस पूरे दिन बस पढ़ाई करते रहना, उनको हम नर्ड बोलते हैं। जैसे कि आपको ये इमोजी दिख रहा है, ये क्या कर रहा है, ये किताब खोल के बैठा है, बस पढ़े जा रहा है पढ़े जा रहा है पढ़े जा रहा है, ठीक है। होते ना चश्मा लगाकर बस पढ़ाई करते रहने, पढ़ाकू टाइप के बच्चे, कई बार मूवीज में भी दिखाते हैं, है ना, तो उसको हम नर्ड बोलते हैं। अब समझ में आया? They can be बेटा, they can be nerd plus cool. हो सकता है कूल वो अपनी पर्सनल लाइफ में हो, लेकिन क्लास वगैरह में वो एक नर्ड हो बाकी बच्चों के लिए, क्योंकि पूरे दिन पढ़ते रहता हो, ठीक है। तो जैसे तुम लोग बोलते हो ना कि एक कोई व्यक्ति है, क्या है, अब हमारा एक ना, आप लोग जो मेरी क्लास रेगुलरली ले रहे हैं उनको पता है कि हमारे बीच का एक वर्ड है कि जब समझ में आ जाता है तो हम बोलते हैं कि कूल है मैम, और जब समझ में नहीं आता तो हम बोलते हैं अनकूल है, ये तो आप जानते हो। तो एक कूल इंसान कौन होता है, जो बहुत ही मतलब सबसे बात करता है, बड़ा घूमता फिरता है और सब उसको पसंद करते हैं, वो कूल हो जाता है, है ना। उसे हम क्या बोलते हैं, हाँ ये तो बहुत ही कूल है। उसका ऑपोजिट क्या है, एक नर्ड, जो कि चुपचाप रहता है, ज्यादा बात नहीं करता है, पढ़ाई करता रहता है, ज्यादा इधर उधर कुछ करता नहीं है, बस पढ़ाकू सा व्यक्ति, वो नर्ड हो जाता है। अब तुम लोग को ये चीज बहुत अच्छे समझ में आई, कूल है कि नहीं है, जल्दी से बताओ, कूल है, है ना। एक ऐसा वर्ड था कि अब तुम लोग क्या, अब जब तुम्हें दिखे कि किसी को बुद्धू बोलने की जगह बेवकूफ या पढ़ाकू या किताबी कीड़ा बोलने की जगह आप उसको नर्ड बोल सकते हो, ठीक है।
ठीक है, अच्छा वर्ड, प्यारा वर्ड एक सीखने को मिला। चलो तो इसी के साथ देखो हिंदी में इसको बोलेंगे बेवकूफ। और अब अपन इसका एक क्या देख लेते हैं, हम इसका देख लेते हैं एक वाक्य। I feel like a nerd in these shoes. Nerd यानी कि मेरे को एक बुद्धू की तरह महसूस हो रहा है इन जूतों को पहनकर। ठीक है, कई बार होता है ना, अब अच्छा एक एग्जांपल देती हूँ मैं आप लोगों को। कई बार क्या होता है बेटा, मम्मी अगर ना ऐसे मम्मी के राजा बेटा तो बहुत सारे बच्चे होते हैं, अब वो राजा बेटा क्या होते हैं, मम्मी ना एकदम स्कूल भेजती है तो बालों में बढ़िया सा तेल लगाकर बीच की मांग निकाल के ऐसे करके बाल भेजते हैं, तो क्या होता है, चंपू लग रहा होता है एकदम से, है ना। हम उसे हिंदी में तो यही बोलते हैं कि चंपू लग रहा है, देखो कैसा बुद्धू लग रहा है, मम्मी का लाडला टाइप का बोरिंग सा इंसान, उसे क्या बोला जाता है, उसे हम इंग्लिश में नर्ड बोल सकते हैं। तो अब वैसा ही कोई एक ये एग्जाम्पल है कि भाई उसने कोई जूते पहने एक व्यक्ति ने, अब वो जूते बड़े ही बुद्धू टाइप के लग रहे होंगे, बड़े अनकूल से जूते होंगे, आजकल के फैशन के होंगे ही नहीं। तो क्या कह रहे हैं, I look like a nerd, मैं एक बड़ा ही बेवकूफ लग रहा हूं इन जूतों में। अब आया समझ में, क्लियर हुआ, रिलेट कर पा रहे हो? ठीक है बेटा, जल्दी से बताओ अगर समझ में आया तो थम्स अप। चलो ओके, शिवम को भी समझ में आ गया, बाकी सब बच्चों को समझ में आ गया। बहुत ही बढ़िया बढ़िया, आप लोग वेरी वेल डन बेटा, बहुत अच्छे आप लोग वो बना रहे हो सेंटेंसेस। और देखो इसके जैसा एक दूसरा वर्ड जो है वो बोर। हम बोलते ना यार ये कितना बोरिंग इंसान है, बस पूरे दिन पढ़ता ही रहता है, इसे तो कुछ मजे ही नहीं करने होते। तो हम उसको बोल सकते हैं कितना बड़ा नर्ड है यार ये, such a nerd he is. Okay, तो क्या है ये, इस तरीके से आप वर्ड को यूज कर सकते हो। चलो बेटा अब आगे चलते हैं हम लोग, सेकंड वर्ड चैटर बॉक्स। अच्छा ये क्या कर रहा है, ये बै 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 कुछ बोले जा रहा है ना, चैटर बॉक्स ना बातूनी, गप्पे मारते रहने वाले, उसे हम बोलते हैं चैटर बॉक्स। आया समझ में? किसको बोलेंगे हम चैटर बॉक्स? चैटर बॉक्स जो खूब बातें करता हो, बहुत ही बातूनी व्यक्ति। क्लास में होता है ना कुछ लड़कियां या कुछ लड़के जो आपस में बैठ के बस आपस में लगी रहती हैं, ऐसे हुआ ऐसे हुआ ऐसे हुआ, और क्लास पढ़ रही है कि कुछ हो रहा है, बस बहुत ज्यादा बोलने वाले बातूनी, उनको हम क्या है, हम उनको चैटर बॉक्स बोलते हैं इंग्लिश में। A person who likes to chatter, एक ऐसा व्यक्ति जिसको चैटर करना बहुत पसंद है। चैटर यानी कि बातें करना बहुत पसंद है। स्पेशली अ चाइल्ड, खास तौर पे एक बच्चा, who talks a lot, जो बहुत बातें करता हो, एक बच्चा जो बहुत बातें करता हो उसको हम चैटर बॉक्स बोलते हैं। अब देखो ये जो है ये भी क्या कर रहे हैं, बक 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 बक, टॉकेटिव, वेरी गुड लिया, बहुत ही बढ़िया बेटा। ठीक है, तो क्या है इसके लिए जिसको हम बोलते हैं ना कि she is very talkative, तो हम बोल सकते हैं she is a chatter box. एक टॉकेटिव इंसान जो बहुत बातें करना पसंद है, जो बहुत बोलता है, बहुत बातें करता है, वो हो जाता है चैटर बॉक्स। क्लियर? ठीक है, देखो यहां से समझ में आ रहा है, ये भी तो ऐसे बकबक कर रहे हैं।
Oh my God, so sorry, ठंड लग गई। चलो आया समझ में, मैम ने पढ़ाया है क्लास में बातूनी, हाँ जी ठीक है। जैस्मिन, दिव्यांश समझ में आ गया। चलो चैटर बॉक्स, अब इसी के साथ एक example, your sister is a real chatter box. तुम्हारी बहन तो सचमुच में बड़ी ही बातूनी है। क्या है? बड़ी ही चैटर बॉक्स है। Your sister is a real chatter box. Class eighth में ये चैप्टर है, ओके। तो चैटर बॉक्स आप लोग को समझ में आ रहा होगा, रिलेट कर पा रहे होंगे चैटर बॉक्स का मतलब जो बहुत ही बातूनी हो। ठीक है शिवानी, आया समझ में बेटा? चलो बेटा, जो हिंदी मीडियम में पढ़ रहा है अंग्रेजी तो वो भी अपनी बेहतर करना चाहते हैं, जो इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं वो भी बेहतर करना चाहते हैं, तो हर मीडियम के लिए है ये। अंग्रेजी के कुछ नए शब्द सीखने को मिल रहे हैं, चाहे किसी मीडियम में हो, किसी स्कूल में हो, कहीं भी पढ़ते हो बेटा, इंग्लिश कभी हार्मफुल तो नहीं होगी, ये ऐसी भाषा है जो आपको फायदा ही देगी। ठीक है, तो ये ना सोचे बस ज्ञान है, पढ़ाई हो रही है, पढ़ने बैठ जाओ। चलो तो चैटर बॉक्स समझ में आ गया है, फाइन, आगे बढ़ते हैं। कोल्ड फिश, अच्छा हिंदी में बोलें तो क्या होगा, ठंडी मछली। नहीं, पर इसका पता है मतलब क्या है, ये एक तरीके का मुहावरा है। अच्छा हम क्या बोलते हैं, भैंस के आगे बीन बजाना, है ना, और ये सारे क्या है, ये सारे हमारे मुहावरे हैं। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, ये सब क्या है बेटा, ये सारे मुहावरे हैं। ठीक है, तो ना कोल्ड फिश का मतलब आपको पता है, कोल्ड फिश का, प्राची देख लो बेटा, मैंने कर दिया बैक। कोल्ड फिश का मतलब क्या होता है, एक ऐसा व्यक्ति जो जिसका ना बिहेवियर बड़ा ही रूखा सा है, जिसका बिहेवियर बड़ा ही रूखा है, अनफ्रेंडली। अनफ्रेंडली हम किसे बोलते हैं, जो ज्यादा घुलता मिलता नहीं है लोगों के साथ, ज्यादा अच्छे से पेश नहीं आता है, बड़ा रूखा सा व्यवहार करता है, उस व्यक्ति को, ऐसे व्यक्ति को हम क्या बोल देते हैं, ऐसे व्यक्ति को हम कोल्ड फिश बोल देते हैं। ठीक है, someone who seems unfriendly and who does not share their feelings, एक ऐसा व्यक्ति जो लोगों के साथ अच्छे से ओपन नहीं होता है, अपने बारे में कुछ बताता नहीं है, घुलता मिलता नहीं है, उसे हम क्या बोल देते हैं, अ कोल्ड फिश। ठीक है, आया समझ में? क्लियर बेटा, जल्दी से बताओ। ठीक है, एक ऐसी चीज है जो आप रिलेट कर सकते हो, कोई ना कोई किसी ना किसी। Atharv, oh my god, such a cute drawing, Mickey Mouse की ड्राइंग बनाई है, वेरी क्यूट। चलो बहुत टैलेंटेड हो आप सब। लिया, आ, ये एक मुहावरा है बेटा, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, कोल्ड फिश ही बोलते हैं। फाइन श्वेता, ठीक है, क्या बोला जाता है इसे, कोल्ड फिश ही बोला जाता है। कोल्ड फिश आप उस व्यक्ति को कह सकते हो, फुलिश नहीं होगा बेटा, कोल्ड फिश हम उस व्यक्ति को कह सकते हैं जो क्या है, जो यश देखो क्या है वो, जो व्यक्ति ज्यादा घुलता मिलता नहीं है, ज्यादा फ्रेंडली नहीं होता है, उसका रूखा बर्ताव रहता है, अपनी फीलिंग्स वगैरह, घुनना, हिंदी में घुनना वर्ड आपको पता है, अपने अपने में रहने वाला, ना अपनी फीलिंग्स किसी को बताता है, ना किसी के साथ ज्यादा बातें बातें करता है, अपने अपने में रहता है, है ना, दूसरों के साथ ज्यादा दोस्ती यारी भी नहीं निभाता है, वो व्यक्ति क्या हो जाता है, वो हो जाता है कोल्ड फिश। अब आया समझ में आप लोगों को?
ऐसे बहुत से आपने अपने लाइफ में लोग देखे होंगे जो अपने अपने में रहते हैं, ज़्यादा लोगों से घुलते मिलते नहीं हैं, अपने में रहना, अपने में ही खुश हैं, ठीक है, ज़्यादा दोस्ती यारी में भी नहीं उठना बैठना, बस अपने अपने में अपने तक सीमित रहते हैं। वो व्यक्ति जो है ना जो अपनी ज़्यादा फीलिंग्स वगैरह भी नहीं बताता है, अपने तक रहता है, वो व्यक्ति आपका कोल्ड फिश हो जाता है, उसको हम इंग्लिश में कोल्ड फिश कहते हैं। ठीक है बेटा, आया समझ में आप लोगों को? चलो एक एग्जाम्पल देखें। He didn't really show much emotion, उसने ज्यादा कुछ भावना प्रकट नहीं करी। He is bit of a cold fish, वो थोड़ा सा एक कैसा व्यक्ति है, बड़ा ही कोल्ड फिश है। ठीक है, हाँ जी अमन बेटा थोड़ा सा इंतजार करो, यश थोड़ा सा बेटा रुकेंगे, हम क्या करेंगे अभी आपको एंड में टाइम टेबल भी बता देंगे। नर्ड जो है बेटा और कोल्ड फिश में फर्क है। कोल्ड फिश नर्ड जो है, नर्ड जरूरी नहीं है कि दोस्तों दोस्त ना बनाता हो, बनाता होगा दोस्त, लेकिन नर्ड क्या है, पढ़ाकू बच्चा, ठीक है, वो पढ़ाई के चक्कर में अपना क्या है, पढ़ाई वढ़ाई के चक्कर में और टीचर का फेवरेट टाइप का, वो उस टाइप का बच्चा जो है वो नर्ड हो जाता है, भोंदू भोंदू सा। पर ये क्या है, ये बेवकूफ नहीं होते कोल्ड फिश, जरूरी नहीं है कोल्ड फिश का मतलब भोंदू या बेवकूफ नहीं है। क्या पता बंदा बहुत ही ज्यादा कैसा हो, बहुत इंटेलिजेंट हो और भाई क्लास में फर्स्ट आता हो, आर्यभट्ट बन जाए कल को जाकर, पर बस उसकी, उसका नेचर कैसा है, उसका नेचर है कि वो ज्यादा लोगों से घुलता मिलता नहीं है, ठीक है, उसे अपनी फीलिंग्स वगैरह शेयर करना नहीं पसंद, वो अपने तक सीमित रहता है। ये फर्क है। नर्ड जरूरी नहीं बेटा अपने तक सीमित रहे, क्या पता जो नर्ड है वो बड़ा ही पढ़ाकू है, उसके जो दोस्त है उनके साथ वो बहुत घूमता फिरता है, खूब मचाता है, खूब इंजॉय करता है, सब कुछ है, पर वो किताबी कीड़ा टाइप का बुद्धू है, बेवकूफ है, ठीक है, बुद्धू और बेवकूफ व्यक्ति नर्ड होता है। लेकिन बेटा कोल्ड फिश बुद्धू और बेवकूफ को नहीं कहते, कोल्ड फिश कोई भी हो सकता है, बहुत इंटेलिजेंट बंदा भी कोल्ड फिश हो जाता है। ये तो एक नेचर है व्यक्ति का कि नेचर कैसा है कि वो लोगों के साथ घुलना मिलना पसंद नहीं करता, वो अपने तक रहता है, उससे अपनी चीजें शेयर करना, अपनी फीलिंग्स शेयर करना, ये सब नहीं पसंद, अपने तक रहना पसंद है, ठीक है, वो हो जाता है कोल्ड फिश। श्रिया आया बेटा समझ में? ओके, नेहा बोल रही है ma'am just like me. Neha you are cold fish, आपको नहीं पसंद लोगों के साथ ज्यादा अपनी फीलिंग्स वगैरह शेयर करना। ओके चलो ठीक है, चलिए बेटा तो अब आपको समझ में आया। काव्या वेरी गुड, आप लोग तो बड़े टैलेंटेड हो यार, सब लोग की ड्राइंग वगैरह स्केचिंग वगैरह बड़ी अच्छी है। ओके चलो, तो ये सब स्केचिंग का राउंड जो है ना हम लोग अपने ग्रुप पर करेंगे, वहां पे आप लोग मुझे अपनी अच्छी अच्छी स्केचिंग जो है, जो भी आप स्केच करते हो स्केचेस वहां पे भेज देना, मैं देखूंगी। बड़ा ही मतलब अच्छे अच्छे सबके पास टैलेंट्स है, वहां पे हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी अपन पढ़ें, ठीक है, अभी आगे बढ़ूं मैं। हमने कौन से तीन वर्ड्स अभी सीखे हैं, जल्दी से मुझे काउंट करवा दो। सबसे पहले नर्ड का मतलब मैंने आपको बताया, भोंदू, बुद्धू, पढ़ाकू कीड़ा, किताबी कीड़ा, सिर्फ पढ़ाई में घुस रहने वाला, ठीक है। दूसरा मैंने आपको क्या मतलब बताया, दूसरा था चैटर बॉक्स, बहुत ही बातूनी, गप्पे मारने वाला, पूरे वक्त बातें बातें बातें, टॉकेटिव इंसान। तीसरा हमने अभी पढ़ा किस बारे में, तीसरा हमने पढ़ा बेटा कोल्ड फिश। कोल्ड फिश का मतलब घुन्ना इंसान जो अपने तक रहता है, ज्यादा फीलिंग्स वगैरह शेयर करना नहीं पसंद, अपने अपने में रहना।
चौथा वर्ड है डार्क हॉर्स। डार्क हॉर्स का मतलब पता है क्या होता है? छुपा रुस्तम पता है, जिसके बारे में लोग सोच रहे होते हैं कि इसे कुछ नहीं आता होगा, लेकिन अंत में ना वही असल में क्या निकल जाता है, वही असल में हीरा निकल जाता है। वो क्या होता है? वो छुपा रुस्तम इंसान। तो किसी व्यक्ति को आप छुपा रुस्तम बोलना चाहो ना, इंग्लिश में उस व्यक्ति के लिए डार्क हॉर्स बोला जाता है, ठीक है। इंग्लिश में वर्ड देखो, सेंटेंस का मीनिंग, अ कैंडिडेट और कॉम्पिटिटर, एक ऐसा आप कह सकते हो प्रतियोगी, about whom little is known, जिसके बारे में लोग बहुत कम जानते हैं, बट जो आखिर में क्या होता है, जो आखिर में जीत जाता है। अरे तुम अंडर एस्टिमेट, पता है कभी कभी हम ना किसी किसी को बहुत कम आंक लेते हैं, हम सोचते हैं इससे कुछ नहीं होगा, इसके बारे में तो हमें कुछ पता ही नहीं है, ये तो भोंदू होगा, पर वही बच्चा जो है एग्जाम में टॉप मार जाता है, तब सबको पता चलता है अरे हमने तो सोचा ही नहीं था कि ये इतना ज्यादा अकलमंद होगा, हमें तो लगा ये तो चुपचाप बैठता है क्लास में तो भोंदू होगा, पर ये तो बड़ा छुपा रुस्तम निकला। तो हम उसको क्या बोलेंगे, हम उसको बोलेंगे कि ये तो बहुत ही ज्यादा, ये कैसा इंसान है, he is a dark horse. आया समझ में? Very good Anjali, I thought he is a nerd but he is a dark horse. ठीक है, समझ में आया? ठीक है बेटा। कई बार होता है ना क्लास में कोई बच्चा जो है चुपचाप बैठा रहता है और हमें लगता है कि पूरे दिन हंसता रहेगा, बातें करता रहेगा, है ना, क्लास में चैटर बॉक्स की तरह लगा रहता है बातें करने में और ज़्यादा पढ़ाई पे ध्यान भी नहीं दे रहा होता है, भोंदू सा लगता है, बट आखिर में जब रिजल्ट आता है तो क्लास में सबसे ज़्यादा नंबर उसके फर्स्ट आ जाता है। तो एकदम से सब लोग बोलते हैं ना कि यार ये तो बड़ा छुपा रुस्तम निकला, हमें तो लगता था इसे कुछ नहीं आता, ये तो क्लास में सिर्फ बातें करता रहता था, पर देखो आज फर्स्ट आ गया ये क्लास में, है ना। तो वो होता है आपका डार्क हॉर्स, छुपा रुस्तम व्यक्ति को हम डार्क हॉर्स बोलते हैं। देखो छुपा रुस्तम, she is a dark horse, वो एक कैसी है, वो एक छुपा रुस्तम है, she is a dark horse. I didn't know she had written a novel, मुझे नहीं पता था कि उसने किताब लिखी हुई है। तो क्या बोल रहे हैं कि उस लड़की को छुपा रुस्तम बोल रहे हैं कि पता ही नहीं था उसके बारे में कि वो इतनी ज्यादा अकलमंद है कि उसने किताब भी लिखी है। तो वो व्यक्ति कैसी हुई, वो छुपा रुस्तम हुई। आया समझ में? क्लियर बेटा? मैं आगे बढ़ूं फिर? आप लोगों ने नया वर्ड अब आपको सीखने को मिला, डार्क हॉर्स, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही किसी को, इजी लग रहा है ना? चलो तो अब आपका लास्ट एंड फाइनल वर्ड जो होगा, अभी तक हम लोगों ने क्या, अभी तक हम आ, अभी तक हम लोगों ने पांच वर्ड्स जो हैं, सॉरी चार वर्ड्स जो हैं वो सीख लिए हैं। अब आपका फाइनल जो वर्ड है वो ये है, ब्राइट स्पार्क। ब्राइट स्पार्क हम किसको बोलते हैं? ब्राइट स्पार्क हम एक ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं जो बहुत ही दिमाग वाला होता है। दिख रहा है इनको देखकर क्या, किसी इंटेलिजेंट व्यक्ति को हम ब्राइट स्पार्क बोलते हैं। आया समझ में बेटा? किसको बोलते हैं हम? एक इंटेलिजेंट व्यक्ति को हम ब्राइट स्पार्क बोलते हैं, जो कैसा हो, जो बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट हो।
क्लियर? ओके। सीआईडी, अरे बाप रे। अच्छा, वो बो-, कोई बच्चा बोल रहा है कि मैम मुझे डार्क हॉर्स समझना है। बेटा छुपा रुस्तम का मतलब जानते हो आप? छुपा रुस्तम क्या होता है? छुपा रुस्तम पता है आपको? ठीक है, तो छुपा रुस्तम को ही हम इंग्लिश में डार्क हॉर्स बोलते हैं। फाइन, ग्रुप का लिंक मैंने भेज दिया, आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर लेना। बट एक उससे पहले मुझे बताओ, छुपा रुस्तम तो जानते हो, छुपा रुस्तम को डार्क हॉर्स बोलते हैं। ब्राइट स्पार्क हम उसको बोलते हैं क्लेवर पर्सन या फिर एक विटी इंसान। विटी का मतलब है बेटा बहुत ही हाजिर जवाब और हास्य, हंसमुख इंसान। बहुत ही हाजिर जवाब और हंसमुख इंसान को विटी बोलते हैं। तो जो व्यक्ति बहुत चालाक हो, हाजिर जवाब हो, हंसमुख हो, उसको आप बोलोगे bright spark. He is such a bright spark. तो he is such a bright spark यानी कि कितना ही ज्यादा अकलमंद और कितना ही हंसमुख और कैसा है, हाजिर जवाब व्यक्ति है वो। ठीक है, तो आप किस व्यक्ति के लिए यूज करोगे? एक इंटेलिजेंट इंसान के लिए। देख रहे हो इसको ये क्या इशारा कर रहा है, समझ में आ रहा है ना कि he is a bright spark. Aryabhata was a bright spark. ठीक है, चलो एग्जाम्पल देखते हैं। Kelvin is a bright spark and full of enthusiasm. Kelvin जो एक लड़का है वो एक ब्राइट स्पार्क है, यानी कि बहुत ही ज्यादा अकलमंद बच्चा है और पूरे जोश से भरपूर है। एंथुजियाज्म यानी कि जोश, तो क्या है बेटा, पूरे जोश से भरपूर है। आ गया समझ में? Mahatma Gandhi was a bright spark. Okay, all the students present in my class are bright sparks. Fine, they are very क्या, इंटेलिजेंट। क्लियर बेटा? Birbal was a bright spark. Very good, very innovative. Innovative का मतलब मैंने कल सिखाया था ना कि बहुत ही हटकर जब कोई सोचता है तो उसे हम इनोवेटिव बोलते हैं। तो अब आप लोगों को समझ में आया आज के नए 5 वर्ड्स, जल्दी से यहाँ पे लिखवा दो मुझे कौन से कौन से नए 5 शब्द हमने सीखे। कम ऑन गाइस, जल्दी से रिवीजन करवाओ एक बारी मेरा। पहला वर्ड कौन सा था? हाँ जी बताओ, पहला वर्ड कौन सा था? नर्ड, वेरी गुड। दूसरा वर्ड कौन सा था? दूसरा वर्ड, हाँ जी दूसरा वर्ड बताओ बेटा। चैटर बॉक्स, बहुत ही बढ़िया। तीसरा word, very good, cold fish, यानी कि क्या है, नर्ड का मतलब बुद्धू, भोंदू, पढ़ाकू, पढ़ाकी, पढ़ाकू कीड़ा, किताबी कीड़ा। चैटर बॉक्स मतलब बहुत बातूनी, वेरी टॉकेटिव। कोल्ड फिश यानी कि बड़ा ही ऐसा व्यक्ति जो अपने तक रहता है, घुलना मिलना नहीं पसंद, घुलना टाइप का, फीलिंग्स शेयर नहीं करता। चौथा वर्ड जो हमने सीखा वो था डार्क हॉर्स, यानी कि छुपा रुस्तम इंसान, जिसके बारे में हमें कुछ पता नहीं होता है पर अंत में वही सबसे बड़ा क्या निकलता है, वही सबसे बड़ी तोप निकलता है। ठीक है, छुपा रुस्तम। और पांचवा वर्ड जो हमने सीखा वो है very good guys, bright spark, यानी कि क्लेवर इंसान। तो अब आज के लिए ये वर्ड्स अच्छे लगे, इंटरेस्टिंग वर्ड्स थे।
ये पर्सनैलिटी के बारे में थे, लोगों की अलग अलग पर्सनैलिटी होती हैं, समझ में आया? पर्सनैलिटी, व्यक्तित्व अलग अलग, कोई नर्ड होता है, पढ़ाकू होता है, कोई बड़ा ही बातूनी होता है, कोई बड़ा ही घुन्ना होता है, अपने तक रहता है, कोई फीलिंग्स शेयर नहीं करता, जैसा नेहा ने बताया कि वो भी क्या है, वो भी बहुत ही ज़्यादा अपने में रहने वाली इंसान है। फिर कोई डार्क हॉर्स होता है, कोई छुपा रुस्तम इंसान होता है, तो कोई बहुत ही इंटेलिजेंट और बड़ा ही हंसमुख और हाजिर जवाब होता है, ब्राइट स्पार्क होता है। तो ये अलग अलग पर्सनैलिटीज होती हैं लोगों की। अच्छा लगा, कुछ अच्छे वर्ड सीखने को मिले? जल्दी से बताओ, इंजॉयड, मजा आया? मैं अब आप लोगों के सामने एक और क्विज लेकर आऊं, पार्टिसिपेट करोगे पूरे दिल के साथ? ओके चेरो, thank you बेटा। चलो तो अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग ना क्विज टू लेकर आते हैं। तो are you guys ready? Ready हो सब? चलो तो quiz two and get ready for your second quiz. Three two one. पहला क्वेश्चन ये रहा, A word that means the opposite or almost the opposite of another word. एक ऐसा शब्द जो किसी दूसरे शब्द का एकदम विपरीत होता है या लगभग विपरीत होता है, उसे हम क्या कहते हैं? सिनोनिम कहते हैं उसको हम, उसको हम एंटोनिम बोलते हैं, या फिर अब हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको होमोनिम्स बोलते हैं। क्या बोला जाता है बेटा उस शब्द को, जल्दी से बताओ, या फिर all of the above. Very good Deepak. चलो next question, what does micro means? Micro का मतलब क्या होता है? Small, option B many, option C again, या ऑप्शन डी बियॉन्ड। क्या होगा इसका मतलब, इस शब्द का मतलब क्या होता है माइक्रो? चलो जल्दी जल्दी से बताओ, टाइम अप होने वाला है। Three two one and time up. चलो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या किया बेटा? एक ऐसा शब्द या फिर जिसका, एक ऐसा शब्द जिसका एक शब्द का, जिसमें एक शब्द का एकदम ऑपोजिट होता है या लगभग ऑपोजिट होता है, उसे हम एंटोनिम बोलते हैं। एक शब्द का अर्थ, आप ये मान के चलो कि एक ऐसा शब्द जो कि किसी दूसरे शब्द का एकदम विपरीत होता है उसे हम एंटोनिम बोलते हैं। ठीक है, ऑपोजिट वर्ड, किसी एक शब्द का एकदम विपरीत शब्द अगर लिख दोगे तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाता है उसका एंटोनिम, विलोम शब्द, विपरीत शब्द, ऑपोजिट। ठीक है, और माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल। अगर आप बोलो ना माइक्रो चिप या फिर अच्छा माइक्रो सिम, सब लोग फोन यूज करते हैं, उसके अंदर अब छोटी छोटी सिम जाती हैं, है ना, माइक्रो सिम, उसे क्या बोलते हैं, स्मॉल। तो आपका ये माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल।
तो गाइस आज की क्लास कैसी लगी तुम लोगों को? मज़ा आया? कुछ अच्छा सीखने को मिला? इंटरेस्टिंग थी कि नहीं थी? चलो एक बार क्विज करवा लेते हैं, मुझे भी पता चल जाएगा कि आप लोगों ने आज इंजॉय किया या नहीं किया। ठीक है, चलिए, तो आपके सामने ना आएगा कि आपको आज की क्लास में एक पोल आएगा कि आपको आज की क्लास में समझ में आया या नहीं आया, मज़ा आया या नहीं आया। तो आप लोग वहाँ पे ना येस और नो बता देना, अगर मज़ा आया तो येस और अगर नहीं आया तो नो। ओके, एक बच्चा तो यहीं पे बोल रहा है कि मैम नहीं मज़ा नहीं आया, बहुत ही बोरिंग क्लास थी। हो गया, कर लिया सब लोगों ने पोल में पार्टिसिपेट? ओ माय गॉड, 86% बच्चे बोल रहे हैं कि मैम हमें मज़ा आया। मेरे को लगा कि 100% बच्चों को मज़ा आया होगा, बट कोई नहीं, उन 86% बच्चों के लिए थैंक्स अगर आपको मज़ा आया। और जो बाकी के बच्चे हैं ऑलमोस्ट 20% मान के चल लेते हैं, जो बाकी के 20% बच्चे हैं, अगर आपको मज़ा नहीं आया बेटा तो अगली बार मैं कोशिश करूंगी कि आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया और हम लोग सब साथ में मज़ा करते हुए क्या करें, सीखें। ठीक है, तो अगर आज की क्लास बोरिंग लगी तो I am very sorry. अगली बार मैं और भी ज़्यादा मेहनत के साथ और भी ज़्यादा कोशिश के साथ आऊँगी कि तुम लोग को बहुत अच्छे से मज़ा आए और तुम लोग बहुत इंजॉय करो क्लास के अंदर। फाइन, चलिए, तो पूरे जोश के साथ बैठा करो और मज़ा आएगा, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। बट इसी के साथ अब क्या है, मेरे को तो खूब मज़ा आया आप लोगों को पढ़ाने में। एंड अभी ग्रुप का लिंक जो है मैं अभी थोड़ी देर में भेज दूंगी, आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे अपन बहुत मस्ती मजाक वाली बातें करेंगे। आप लोग अपनी बहुत ही प्यारी प्यारी पेंटिंग्स बनाते हो, स्केचेस करते हो, वहाँ पे भेजना, मैं देखूंगी। ठीक है, तो चलते हैं और संडे है, एंजॉय करना, लेकिन होमवर्क देख लो संडे को क्या करना है। जितना भी मैंने अभी तक पढ़ाया है ना वो सब कुछ जो है रिवाइज कर लेना, अच्छे से पढ़ना, उसको यूज़ करने की कोशिश करना। अट्ठारह दिन हो गए पांच शब्द सीखते सीखते, ठीक है, तो try and use them, sentences form करने की कोशिश करना और क्लास खत्म होने के बाद फाइव स्टार रेटिंग कर देना अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो। ठीक है, चलो तो bye bye guys, take care and thank you so much.